नमस्कार सभी मित्रों को। मैं रेखा जोशी फरीदाबाद से बोल रही हूँ। सभी मित्रों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। सबसे पहले मैं आदरणीय देवेंद्र जी का और Jansarokarmanchtonk का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जिन्होंने मुझे आप सबके रूबरू आने का मौका मिला। तो मेरी रचनाएँ अक्सर जीवन से जुड़ी होती हैं। तो मैं जैसे बता रही थी कि मेरी रचनाएँ अक्सर जीवन से जुड़ी होती हैं। हमारी जिंदगी में कभी खुशी के पल आते हैं और कभी गम के। कहीं कोई हंसता है तो कहीं कोई रोता है, लेकिन सुख और दुख दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। आज सुख तो कल दुख, कल दुख तो आज सुख, और यही इसी का नाम जीवन है, जिस, जिसके हम कहते हैं कि जीवन तो चलने का नाम है। तो जीवन के ऊपर सबसे पहले मैं एक मुक्तक पेश करने जा रही हूँ। जीवन आना जाना है, जीवन आना जाना है, कोई नहीं ठिकाना है। जीवन आना जाना है, कोई नहीं ठिकाना है। धारा समय की कह रही, धारा समय की कह रही, मधुर गीत गाना है। जीवन आना जाना है। तो अब मैं आपको अपनी एक ऐसी रचना सुना रही हूँ जो कि मैंने आज से लगभग 40 वर्ष पहले लिखी थी। तो कुछ लोग तो उस समय पैदा भी नहीं होंगे, नहीं हुए होंगे। तो वो रचना मेरे पास लिखित रूप से जो है वो पहली रचना है लिखित रूप से। वैसे उससे पहले भी लिखती थी, लेकिन वो मेरी रचनाएँ इधर उधर हो गई, मैं उनको संभाल नहीं सकी। तो अपनी ये रचना जिसका शीर्षक है आह, मैं प्रस्तुत करने जा रही हूँ। मैं अपनी रचना प्रस्तुत करने जा रही हूँ जिसका शीर्षक है आह। दिल में ये हसरत थी, दिल में ये हसरत थी कि कांधे पे उनके, के कांधे पे उनके रख के सर ढेर सी बातें करूँ। दिल में ये हसरत थी कि कांधे पे उनके रख के सर ढेर सी बातें करूँ, बातें जिसे सुनकर वह गाएँ गुनगुनाएँ, बातें जिसे सुनकर वह गाएँ गुनगुनाएँ, बातें जिसे सुनकर वह प्यार से मुझे सहलाएँ, बातें जिसे सुनकर वह हंसे खिलखिलाएँ। तभी उन्होंने कहना शुरू किया, तभी उन्होंने कहना शुरू किया और मैं मदहोश सी उन्हें सुनती रही, सुनती रही, सुनती रही। दिन महीने साल गुजरते गए, दिन महीने साल गुजरते गए। अचानक मेरी नींद खुली, अचानक मेरी नींद खुली।
और वह ढेर सी बातें शूल सी चुभने लगी, और मेरी वह ढेर सी बातें शूल सी चुभने लगी, उमड़ उमड़ कर लब पर मचलने लगी, उमड़ उमड़ कर लब पर मचलने लगी। समय ने दफना दिया जिसे मेरे सीने में ही, समय ने दबा दिया जिन्हें मेरे सीने में ही। हुक सी उठती अब, हुक सी उठती अब और एक कसक और तड़प भी, हुक सी उठती अब एक कसक और तड़प भी। लाख कोशिश की होठों ने भी खुलने की, लाख कोशिश की होठों ने भी खुलने की, जुबां तक वो ढेर सी बातें आते आते थम गईं, जुबां पर ढेर सी वो बातें आते आते थम गईं। होंठ हिले लब खुले, होंठ हिले लब खुले, लेकिन मुँह से निकली आह, सिर्फ एक आह, हाँ सिर्फ एक आह। बहुत बहुत धन्यवाद। तो अब मैं प्रस्तुत करूँगी अपनी अगली रचना, जो कि छंदमुक्त है लेकिन मेरे दिल के बहुत करीब है। हिंदी जो है लैंग्वेज, इससे मेरा जो है बहुत पुराना रिश्ता है। हालाँकि मैं विज्ञान की छात्रा रही हूँ और विज्ञान की प्राध्यापिका भी रही हूँ, लेकिन जो हिंदी है वो मेरे दिल के बहुत करीब है। बचपन से ही मैं मैंने जो है हिंदी की किताबें पढ़नी शुरू कर दी और लगातार इसमें जो है मुझे इंटरेस्ट आने लगा और मैंने बहुत छोटी ही उम्र में बहुत सारी किताबें पढ़ी, जैसे कि शरद चंद्र जी की, रविंद्रनाथ टैगोर की, बंकिम चंद्र की। लेकिन मुझे उनकी कहानियों का मतलब समझ नहीं आता था, उस उन उपन्यासों का मतलब भी पूरा समझ में नहीं आता था, लेकिन एक शौक जो है वो पैदा हो गया जो मुझे इस मुकाम तक लेके आया। तो एक रचना छंद मुक्त मैं पेश कर रही हूँ। युद्ध का शंखनाद बज उठा, युद्ध का शंखनाद बज उठा मेरे अंतर मन में, युद्ध का शंखनाद बज उठा मेरे अंतर मन में, भीतर की दलदल और खिलते कमल के बीच, भीतर की दलदल और खिलते कमल के बीच, न जाने क्यों धंसती गई गहराई में मैं, न जाने क्यों धंसती गई गहराई में मैं, जितनी भी कोशिश करती उतनी ही धंसती गई, जितनी भी कोशिश करती उतनी ही धंसती गई, विश्व विकारों के कीचड़ में, विषय विकारों के कीचड़ में, खाती रही चोट अपनों से, खाती रही चोट अपनों से, अश्रुधारा बहती रही, अश्रुधारा बहती रही नैनों से।
बुरी तरह लथपथ बंधी रही, बुरी तरह लथपथ बंधी रही मोहपाश के बंधन में। मुरझाते रहे कमल, मुरझाते रहे कमल और अंतर्द्वंद की इस महाभारत से स्फुटित हुई आत्मसात की शाखा। और अंतर्द्वंद की महाभारत से स्फुटित हुई आत्मसात की शाखा। छोड़ पीछे दलदल बन गई विजेता, छोड़ पीछे दलदल बन गई विजेता। खिलने लगे कमल ही कमल मेरे भीतर, खिलने लगे कमल ही कमल मेरे भीतर। और लौट आई, और लौट आई फिर से मुस्कुराहट मेरे चेहरे पर, और लौट आई फिर से मुस्कुराहट मेरे चेहरे पर।
तो है एक एम एम की है। तो ठीक तो है जितना जरूरत है उतना बाकी लगाओ।
एक
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ये कितनी है? ये ढाई है। इससे चल जाएगा काम?
बिल्कुल।
ठीक है।
थोड़ा सा लगेगा ये लगेगा।
और मा- माप के लगाना है, ऐसे ज्यादा ना बेशक ज्यादा हो जाए।
अब जो है आगे एक मैं माहिया गीत है वो प्रस्तुत करने जा रही हूँ। तो प्रस्तुत है माहिया गीत। आ किकली पालनी, आ किकली पालनी, मैनू नच लैन दे सावन आया है नी। मैनू नच लैन दे सावन आया है नी। सावन आया है नी, सावन आया है नी। टिप टिप मी वसे रुत है बहारां दी। टिप टिप मी वसे रुत है बहारां दी। रुत है बहारां दी, रुत है बहारां दी। बागे मोर नचे गल सुन ले यारां दी। बागे मोर नचे गल सुन ले यारां दी। गल सुन ले यारां दी, गल सुन ले यारां दी। याद करां तैनू दिल अपना वारां नी। याद करां तैनू दिल अपना वारां नी।
दिल अपना वारानी, ओ दिल अपना वारानी, रूठा यार मना मैं प्रीत निभावांगी। रूठा यार मना मैं प्रीत निभावांगी। बहुत बहुत धन्यवाद। दिवाकर जी का मैसेज है, ये तो पंजाबी में है। जी हाँ, ये पंजाबी में है, क्योंकि जो माहिया है ये टप्पे हैं, पंजाबी के टप्पे हैं जिसको कि माहिया का रूप दिया गया है, तो पंजाबी से ही ओरिजिनेट हुए हैं, इसलिए मैंने इसको पंजाबी में ही प्रस्तुत किया है। थोड़ा पंजाबी में मिक्स्ड है ये। तो तो अगली रचना जो मेरी है वो रचना है तो प्रस्तुत है हास्य रचना। सुबह सुबह मिल गई चाय, सुबह सुबह मिल गई चाय, बिस्तर पर बैठे बिठाए। सुबह सुबह मिल गई चाय, बिस्तर पर बैठे बिठाए। देख श्रीमती जी को शर्मा जी मुस्कुराए, देख श्रीमती जी को शर्मा जी मुस्कुराए, देख श्रीमती जी को शर्मा जी मुस्कुराए। हाथ पकड़ बोले, हाथ पकड़ बोले, चलो भाग्यवान आज संडे मनाएं, चलो भाग्यवान आज संडे मनाएं। कुछ हमारी सुनो कुछ अपनी सुनाओ, कुछ हमारी सुनो कुछ अपनी सुनाओ। सुनते ही प्यार भरी बातें, सुनते ही प्यार भरी बातें श्रीमती जी के माथे पे बल आए। सुनते ही प्यार भरी बातें श्रीमती जी के माथे पे बल आए। हाथ झटक कर वह गुर्राई, हाथ झटक कर वह गुर्राई, होगा आपके लिए ये संडे फंडे, होगा आपके लिए ये संडे फंडे। हमें तो हफ्ते भर का काम बुलाए, हमें तो हफ्ते भर का काम बुलाए। आओ मिलकर कपड़े धोएं, फिर खाना बनाएं, बच्चों को होमवर्क कराएं, शाम को घर के लिए सामान लाएं, शाम को घर के लिए सामान लाएं। संडे को बनाना है फंडे तो जल्दी से तैयार हो जाइए, संडे को बनाना है फंडे तो जल्दी से तैयार हो जाए। घर के सारे काम संग हमारे मजे लेते हुए करते जाइए, घर के सारे काम संग हमारे मजे लेते हुए करते जाइए। बात सुनकर श्रीमती की शर्मा जी मुस्कुराए, बात सुनकर श्रीमती की शर्मा जी मुस्कुराए। चलो काम वाम तो आज भूल जाएं, चलो काम वाम तो आज भूल जाएं, क्यों ना आज एक अच्छी सी मूवी देख के आएं। चलो आज एक अच्छी सी मूवी देख कर आए। जी हाँ, यही तो जीवन है। कुछ तुमने कही, कुछ हमने मानी, और कुछ हमने कही तुमने मानी, और जिंदगी यूँ ही चलती रही, और जिंदगी यूँ ही चलती रही। तो अगला जो है आ, मेरी प्रस्तुति है वो एक गजल है। तो गजल मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। सभी वो तोड़ बंधन अब उड़े हैं आसमानों में, सभी वो तोड़ बंधन अब उड़े हैं आसमानों में, परिंदे कब रहा करते हैं हरदम आशियानों में, परिंदे कब रहा करते हैं हरदम आशियानों में। ना रोको तुम न बांधो आज, ना रोको तुम न बांधो आज, जंजीरें यहाँ पर अब। ना रोको तुम न बांधो आज, जंजीरें यहाँ पर अब। रहेंगे कब तलक छुपकर, रहेंगे कब तलक छुपकर परिंदे इन मकानों में, रहेंगे कब तलक छुपकर परिंदे इन मकानों में। कहीं तुम दूर उड़ जाना, कहीं तुम दूर उड़ जाना, बसा लेना नया घर फिर। कहीं तुम दूर उड़ जाना, बसा लेना नया घर फिर। न रोकेंगे चले जाना, न रोकेंगे चले जाना, नए अपने ठिकानों में। न रोकेंगे चले जाना, नए अपने ठिकानों में। न भरना आँख में आँसू, न भरना आँख में आँसू, न मुड़कर देखना हमको। न भरना आँख में आँसू, न मुड़कर देखना हमको। चले जाना यहाँ से, चले जाना यहाँ से दूर खोए तुम उड़ानों में। चले जाना यहाँ से दूर खोए तुम उड़ानों में। सदा तेरे लिए हमने खुदा से प्यार ही मांगा, सदा तेरे लिए हमने खुदा से प्यार ही मांगा। करेंगे याद हम तुमको, करेंगे याद हम तुमको सदा अपने फसानों में। करेंगे याद हम तुमको सदा अपने फसानों में। सभी वो तोड़ बंधन अब उड़े हैं आसमानों में। परिंदे कब रहा करते हैं हरदम आशियानों में। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। देश के ऊपर, राष्ट्रभक्ति के ऊपर, हमारे सीमा पर जवान सर्दी हो गर्मी हो वो तने रहते हैं, तो उनको जो है मेरा शत शत नमन। और उनके लिए जो है मैं अपनी रचना प्रस्तुत कर रही हूँ। जाग जाओ देश मिलकर है बचाना, जाग जाओ देश मिलकर है बचाना, नींद में सोए हुओं को है जगाना। जाग जाओ देश मिलकर है बचाना, नींद में सोए हुओं को है जगाना। सांस दुश्मन की मिटाकर आज लेंगे, सांस दुश्मन की मिटाकर आज लेंगे, साथ मिलकर के बुराई है मिटाना, साथ मिलकर के बुराई है मिटाना, जाग जाओ देश मिलकर है बचाना। मिट गए हैं देश पर लाखों सिपाही, मिट गए हैं देश पर लाखों सिपाही, फौज की हिम्मत सभी को है बढ़ाना, फौज की हिम्मत सभी को है बढ़ाना, जाग जाओ देश मिलकर है बचाना। देश के दुश्मन छिपे घर आज अपने, देश के दुश्मन छिपे घर आज अपने, पाठ उनको ढूंढ कर अब है पढ़ाना, पाठ उनको ढूंढ कर अब है पढ़ाना, जाग जाओ देश मिलकर है बचाना। दूर सीमा पर रहे सेना हमारी, दूर सीमा पर रहे सेना हमारी, पाक को मिलकर सबक अब है सिखाना, पाक को मिलकर सबक अब है सिखाना, जाग जाओ देश मिलकर है बचाना, नींद में सोए हुओं को है जगाना, जाग जाओ देश मिलकर है बचाना। जय हिंद। अब अगली रचना जो है वो विधाता छंद के ऊपर है। विधाता छंद जो है इसकी मापनी होती है एक दो दो दो, एक दो दो दो, एक दो दो दो, एक दो दो दो। तो इसके ऊपर एक प्रार्थना है प्रभु को, तो वो प्रार्थना मैं प्रस्तुत कर रही हूँ। जपे जब नाम तेरा राह में प्रभु पास होता है, जपे जब नाम तेरा राह में प्रभु पास होता है, कृपा तेरी रहे हम पर सदा विश्वास होता है, कृपा तेरी रहे हम पर सदा विश्वास होता है। हाँ, दिवाकर, ये विधाता छंद है, विधाता। हमेशा हाथ तेरा ही रहे भगवन हमारे सर, हमेशा हाथ तेरा ही रहे भगवन हमारे सर, करें पूजा सदा दिन रात दुख का नाश होता है।
करें पूजा सदा, दिन रात दुख का नाश होता है। दया इतनी करो भगवन, हमारे काज हो पूरे। दया इतनी करो भगवन, हमारे काज हो पूरे। खड़े हो साथ तुम मेरे, यही आभास होता है। खड़े हो साथ तुम मेरे, यही आभास होता है। कहीं कोई सहारा जब हमें दिखता नहीं भगवन, कहीं कोई सहारा जब हमें दिखता नहीं भगवन। पुकारे आपका जब नाम पल वो खास होता है। पुकारे आपका जब नाम पल वो खास होता है। खिले हों फूल बगिया में महकता है यहाँ उपवन। खिले हो फूल बगिया में महकता है यहाँ उपवन। समाये हो जगत में आप कन कन वास होता है। समाये हो जगत में आप कन कन वास होता है। जपे जब नाम तेरा राह में प्रभु पास होता है। अब अगली प्रस्तुति है ज़िंदगी पर। जैसा कि मैंने पहले कहा था कि मेरी रचनाएँ अक्सर ज़िंदगी पे आधारित होती हैं, तो मेरी एक रचना ज़िंदगी के ऊपर है। माना कठिन है ज़िंदगी, माना कठिन है ज़िंदगी, फिर भी मुस्कुराया कर। माना कठिन है ज़िंदगी, फिर भी मुस्कुराया कर। कर सामना खुद को इतना भी मत बचाया कर। कर सामना खुद को इतना भी मत बचाया कर।
लाख गम खड़े हैं जीवन सफ़र की राहों पे, लाख गम खड़े हैं जीवन सफ़र की राहों पे, न हो उदास, न हो उदास हंस कर तू उन्हें अपनाया कर, न हो उदास हंस कर तू उन्हें उपना, अपनाया कर। रुकना नहीं, झुकना नहीं जीवन के पथ पे, रुकना नहीं, झुकना नहीं जीवन के पथ पे, चलता चल मुसाफिर, चलता चल मुसाफिर पथ पर ना डगमगाया कर, चलता चल मुसाफिर पथ पर ना डगमगाया कर। रख विश्वास खुद पर अपना, रख विश्वास खुद पर अपना और बढ़ता चल। मुश्किलें होंगी आसान, मुश्किलें होंगी आसान, गीत गुनगुनाया कर। मुश्किलें होंगी आसान, गीत गुनगुनाया कर। उपवन में खिलेंगे फूल भी, उपवन में खिलेंगे फूल भी, तो एक दिन सजन कर इंतज़ार, कर इंतज़ार थोड़ा, यूँ ही मत घबराया कर। कर इंतज़ार थोड़ा, यूँ ही मत घबराया कर। माना कठिन है ज़िंदगी, फिर भी मुस्कुराया कर। कर सामना खुद को इतना भी मत बचाया कर। कर सामना खुद को इतना भी मत बचाया कर। बहुत अब एक गीतिका प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जो कि दिगपाल छंद पर आधारित है। एक गीतिका दिगपाल छंद पर प्रस्तुत करने जा रही हूँ। तेरा मिला सहारा तो ज़िंदगी मिली है, जब छा गया उजाला तो रोशनी मिली है। तेरा मिला सहारा तो ज़िंदगी मिली है, जब छा गया उजाला तो रोशनी मिली है। खिल खिल गए यहाँ पर है फूल मुस्कुराते, खिल खिल गए यहाँ पर है फूल मुस्कुराते, आती रहे बहारें खुशियाँ सभी मिली हैं। झूले पड़े यहाँ पर तुम याद आ गए हो, झूले पड़े यहाँ पर तुम याद आ गए हो। राहें यहाँ संवारे कलियाँ बिछी मिली हैं, राहें यहाँ संवारे कलियाँ बिछी मिली हैं। नभ पर उड़ी उड़ी हूँ आकाश छोड़ पीछे, नभ पर उड़ी उड़ी हूँ आकाश छोड़ पीछे, रहते पिया जहाँ पे अब वो गली मिली है। रहते पिया जहाँ पे अब वो गली मिली है। तुम जो हमें मिले हो हमको मिला जहाँ है, तुम जो हमें मिले हो हमको मिला जहाँ है। सारा गगन हमारा हमको धरा मिली है।
तेरा मिला सहारा तो ज़िंदगी मिली है, जब छा गया उजाला तो रोशनी मिली है। तो जाते जाते मैं एक आधार छंद के ऊपर गीतिका प्रस्तुत कर रही हूँ। तो प्रस्तुत है गीतिका आधार छंद पर, जिसकी मापनी है दो एक दो दो, एक एक दो दो, एक एक दो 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 दो। छोड़कर आप, छोड़कर आज हमें आप किधर जाओगे? छोड़कर आज हमें आप किधर जाओगे? हर तरफ़ तेज हवाएँ हैं, हर तरफ़ तेज हवाएँ हैं, बिखर जाओगे। हर तरफ़ तेज हवाएँ हैं, बिखर जाओगे। प्यार में दर्द मिला, चोट है खाई हमने। प्यार में दर्द मिला, चोट है खाई हमने। देख कर दर्द पिया, आप सिहर जाओगे। देख कर दर्द पिया, आप सिहर जाओगे। चांदनी रात पिया, चाँद यहाँ आया है। चांदनी रात पिया, चाँद यहाँ आया है। साथ हम आज चलें, चाँद जिधर जाओगे। साथ हम आज चलें, चाँद जिधर जाओगे। छोड़ना तुम ना कभी हाथ हमारा साजन। छोड़ना तुम ना कभी हाथ हमारा साजन। प्यार में साथ निभाना, प्यार में साथ निभाना निखर जाओगे। आपसे प्यार किया और बनाया अपना, आपसे प्यार किया और बनाया अपना। साथ रहना फिर सजन न बिछड़ जाओगे। साथ रहना साथ फिर सजन न बिछड़ पाओगे। छोड़कर आज हमें आप किधर जाओगे? हर तरफ़ तेज हवाएँ हैं, बिखर जाओगे। हर तरफ़ तेज हवाएँ हैं, बिखर जाओगे। जाते जाते एक छोटा सा मुक्तक है जो मैं प्रस्तुत करूँगी। हाँ, छोटा सा मुक्तक है कोरोना के ऊपर जो मैं जाते जाते प्रस्तुत करूँगी और इसके बाद मैं अपनी वाणी को विराम दूँगी। कोरोना ने ढाया कैसा अत्याचार है, कोरोना ने ढाया कैसा अत्याचार है। देख मंदिरों के भी बंद हुए द्वार हैं, देख मंदिरों के भी बंद हुए द्वार हैं। ईश्वर तो रहता सदा हृदय में हमारे, ईश्वर तो रहता सदा हृदय में हमारे। सुन लेता हमारे मौन दिल की पुकार है, सुन लेता हमारे मौन दिल की पुकार है। कोरोना ने ढाया कैसा अत्याचार है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद।